नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे हिस्ट्री चैनल History Hub में। आज का जो हमारा विषय है वो है प्राचीन समाज में महिलाओं की स्थिति का अध्ययन करना। इसमें मैं बहुत सारे प्रश्नों के जवाब दूंगा, जैसे क्या प्राचीन भारत में पुत्री जन्म को पीड़ा समझा जाता था, यदि समझा जाता था तो किस काल में ये शुरू हुआ ऐसा समझना और ये किस हद तक था, क्या कन्या के जन्म लेते ही उसकी हत्या कर देने की प्रथा प्रचलित थी, प्राचीन भारत में हम कितनी विदुषी कन्याओं को जानते हैं, क्या कोई अच्छी लेखिका या कवित्री या वैद्य या दार्शनिक भी थी, हम उनके बारे में जानेंगे। बहुत सारे नामों का मैं यहाँ पे उल्लेख करूँगा और आप आज बेटर होगा कि एक नोटबुक लेके बैठें, क्योंकि बहुत सारे इसमें फैक्ट्स भी आने वाले हैं और हम उसी के माध्यम से, इसमें मैंने कुछ प्रश्न भी डाले हैं, हम उसी के माध्यम से पूरी ये चर्चा अपनी आगे बढ़ाएंगे। इसके अलावा इसमें मैं कुछ और प्रश्नों का जवाब दूंगा, जैसे स्त्रियों को शिक्षा का कितना मौका मिलता था, क्या सह शिक्षा भी प्रचलन में थी, को एजुकेशन थी या नहीं थी, वैदिक काल से लेकर आधुनिक काल तक महिला शिक्षा की स्थिति में क्या-क्या उतार चढ़ाव आए, सैन्य और प्रशासन में महिलाओं की कितनी भागीदारी रही, इन सब के ऊपर हम अध्ययन करेंगे। और किसी भी सभ्यता की भावना को समझने और उसकी उत्कृष्टता और सीमाओं को महसूस करने के लिए सभी तरीकों में से सर्वोत्तम तरीका है कि उसमें महिलाओं की स्थिति का अध्ययन किया जाए। महिलाओं के समान महत्व और विस्तार का कोई वर्ग समाज की शैशवावस्था में पुरुषों पर इस तरह की पूर्ण निर्भरता की स्थिति में कभी नहीं रखा गया। तो ये एक बहुत ही व्यापक विषय है और विषय का जो है वो काफ़ी विशाल है और इस दिशा में शुरुआत करने का सबसे अच्छा तरीका है कि महिलाओं की, स्त्रियों की बचपन के दौरान क्या स्थिति थी उसका अध्ययन किया जाए और उनके प्रशिक्षण और शिक्षा के बारे में सामान्य व्यवस्था का पता लगाना। तो प्राचीन काल में जितने भी पितृसत्तात्मक सोसाइटी रही हैं, जितने भी पितृसत्तात्मक समाज हैं, पैट्रियार्कल सोसाइटी हैं, नॉट ओनली इन इंडिया बल्कि इन वर्ल्ड कहीं पे भी, वहाँ पे बालिकाओं के जन्म को हमेशा आमतौर पर एक अनुवांछित घटना समझा जाता था, क्योंकि बालक को लगभग सभी स्थान पर बालिका से अधिक मूल्यवान समझा गया, क्योंकि वो परिवार का एक स्थायी आर्थिक पोषक है। शत्रु से रक्षा करने या उस पर हमला करने में पुत्र अधिक सहायक सिद्ध होता था। दूसरी ओर बेटी का कोई लड़ाई मूल्य नहीं था। इसमें कोई संदेह नहीं है कि महिलाओं के संभावित सैन्य मूल्य हैं। बेटों को जन्म देकर वे अप-, अ, अप्रत्यक्ष रूप से अपने समुदाय की लड़ाई की ताकत में योगदान देती हैं। किंतु प्राचीन मानव की जो स्थिति थी, प्राचीन जो मानव था वो स्थिति के बारे में इतना लंबा दृष्टिकोण नहीं ले सका और वास्तविक लड़ाई में उन्होंने महिलाओं को मदद के बजाय एक बाधा के रूप में पाया। मौजूदा साक्ष्यों के आधार पर भारत में भी बालिकाओं के जन्म को लेकर कुछ ऐसी ही धारणा पाई गई। यहीं से एक प्रश्न आता है कि किस वेद में पुत्री के स्थान पर पुत्र के जन्म को सुनिश्चित करने के लिए आकर्षण और अनुष्ठान शामिल हैं? ऐसे कौन सा वेद है जिसमें पुत्र का जन्म, पुत्र के जन्म के लिए अनुष्ठान दिए हुए हैं पुत्री के स्थान पर? तो जैसे कि आपको पता है चार वेद हैं हमारे, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। तो ये जो प्रश्न बनता है ये बनता है, ये अथर्ववेद एक ऐसा वेद है जहाँ पे हमको इस तरह के अनुष्ठान मिलते हैं कि पुत्र, पुत्री के स्थान पर पुत्री को के जन्म, पुत, सॉरी, पुत्री के स्थान पर पुत्र के जन्म को सुनिश्चित किया जाए।
दूसरा प्रश्न है, हालांकि इससे मैं थोड़ा और बता देता हूँ, हालांकि जो बेटी का जन्म था वैदिक और उपनिषद काल में वो परिवार के लिए अड़चन का स्रोत कभी नहीं रहा। और इसी के ऊपर एक दूसरा प्रश्न है, दोनों प्रश्नों का आप अच्छे से कनेक्ट कीजिए। तो किस प्रारंभिक उपनिषद में एक विद्वान बेटी के जन्म को सुनिश्चित करने के लिए एक गृह स्वामी को एक निश्चित अनुष्ठान की सलाह दी गई है? अब पिछला प्रश्न था हमारा, वो कहता है कि पुत्री के स्थान पर पुत्र के जन्म को सुनिश्चित करने के लिए अनुष्ठान, जबकि यह है अथर्ववेद। अब अथर्ववेद जो है ये आपको पता होगा उत्तर वैदिक काल का वेद है, एक तरह से जो अर्ली वैदिक पीरियड है उसके बाद की घटनाएं इसमें आपको मिलती हैं। और इसीलिए मैंने आपसे कहा कि जो वैदिक काल और उपनिषद काल था उसमें परिवार के लिए बेटी के जन्म को अड़चन नहीं माना गया। और इस प्रश्न से भी क्लियर हो जाता है कि <clears throat> हमको एक उपनिषद में ऐसा देखने को मिलता है कि सलाह दी गई है गृहस्वामी को कि किस तरह से वो विदुषी कन्या के जन्म को सुनिश्चित करे और क्या-क्या अनुष्ठान करने हैं। तो ये जो प्रश्न है इसका उत्तर है दोस्तों बृहदारण्यक उपनिषद, इसमें हमको ऐसी सलाह देखने को मिलती है। और ये सच है कि ये अनुष्ठान पुंसवन की तरह बहुत ज़्यादा लोकप्रिय नहीं हुआ। अब पुंसवन अनुष्ठान क्या है ये मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। मैंने सोलह संस्कार पढ़ाए तो उस पर मैंने उसको बताया था आपको कि पुंसवन क्या है। तो ये अनुष्ठान जो था ये पुंसवन की तरह बहुत ज़्यादा लोकप्रिय तो नहीं हुआ, लेकिन ये स्पष्ट रूप से दर्शाता है कि संस्कारी माता पिता अक्सर बेटियों के लिए उतने ही चिंतित रहते थे जितने कि वो बेटों के लिए रहते थे। अब प्रश्न ये उठता है कि वैदिक काल में बालिकाओं के जन्म के स्थान पर बालक के जन्म को इतना महत्व क्यों नहीं दिया गया, ये स्थिति कब और क्यों बदली? तो जैसे मैंने आपको बताया कि जो वैदिक काल था वहाँ पे जो बालक थे उनके जन्म को बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं दिया जाता था, बालिका भी होती थी तो उनको भी ठीक समझा जाता था। लेकिन स्थिति बदलती कब है और क्यों बदलती है उससे पहले हम जान लेते हैं कि ये जो औचित्य है जो बालक के जन्म को इतना महत्व नहीं दिया गया, तो क्यों ऐसा हुआ कि उस समय बालक के जन्म को इतना महत्व नहीं दिया गया। वे वैदिक अध्ययन में दीक्षित हो सकती थीं, जो महिलाएं थीं उस समय वैदिक अध्ययन में दीक्षित हो सकती थीं, उनके उपनयन संस्कार भी होते थे, देवताओं को बलि चढ़ाने की वो हकदार थे और इस उद्देश्य के लिए पुत्र बिल्कुल आवश्यक नहीं था। तो इसलिए जो बालक का जन्म है वैदिक काल तक बहुत ज़्यादा उसको आवश्यक नहीं माना गया। बेटी की शादी कोई मुश्किल समस्या नहीं थी, विधवा पुनर्विवाह की अनुमति थी और इसलिए माँ बाप के मन में एक संभावित विधवापन का खौफ भी ज़्यादा नहीं रहता था। तो उनको ये भी नहीं लगता था कि चलो अगर मेरी बेटी कल को विधवा हो गई तो उसके, उसकी जो पीड़ा होगी वो कैसे दूर की जा सकती है। और उनको क्योंकि सारे अनुष्ठान करने का अधिकार है, अपने जो धार्मिक अनुष्ठान हैं वो अपने घर में कर सकती हैं सारे, तो इसलिए कहीं पे भी पुत्र की ऐसी आवश्यकता महसूस नहीं हुई जब तक हम वैदिक काल देखते हैं। जैसे जैसे समय बीतता गया परिस्थितियाँ धीरे धीरे बदलती गईं। अब पितरों की पूजा का महत्व बढ़ा। जो पितरों की पूजा का जो महत्व बढ़ता है तो उसके लिए पुत्रों को ही आवश्यक माना गया, पुत्रों को ही पितरों को चढ़ाने के योग्य माना गया और बेटियां इस महत्वपूर्ण धार्मिक कर्तव्य को नहीं कर सकती थीं। इसलिए वो धीरे धीरे समाज में कहीं ना कहीं पिछड़े वर्ग की तरफ चली गईं। और ईसाई युग की शुरुआत के साथ बाल विवाह प्रचलन में आया और विधवा पुनर्विवाह जो है वो प्रचलन से बाहर हो गया, जिसकी वजह से उनकी स्थिति और बिगड़ने लगी। अंतरजातीय विवाह की अनुमति समाप्त हो जाने से पुत्री के पिता को वर के चयन के लिए योग्य लड़का अगर ढूंढना है तो उसको एक बहुत छोटा सा समूह मिलता था जिसके अंदर से उसको एक योग्य वर को ढूंढना पड़ता था। तो इसलिए जो पुत्री का पिता है उसकी भी बहुत ज़्यादा मुश्किलें बढ़ती चली गईं।
तीसरा प्रश्न इसी के ऊपर आता है, किस ब्राह्मण ग्रंथ में उल्लेख मिलता है कि पुत्र परिवार के लिए आशा है परंतु पुत्री सभी दुखों का स्रोत है? कौशितकीय, तैत्तिरीय, शतपथ और ऐत्रेय। तो ये जो दुखों का स्रोत है, आप देखिए किस तरह से धीरे धीरे चीज़ें बदल रही हैं। तो ये ऐत्रेय ब्राह्मण में हमको मिलता है, यहाँ से प्रश्न आ सकता है, नेट के एग्जाम में क्वेश्चन भी आ सकता है यहाँ से, या फिर यूपीएससी के प्रीलिम्स में भी यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, या आप किसी स्टेट प्रीलिम्स की भी तैयारी कर रहे होंगे तो वहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। जबकि जितने मैंने प्रश्न स्टार्टिंग में आपको बताया, जो फर्स्ट स्लाइड में मैंने प्रश्न डाले थे बहुत सारे, वहाँ से आपके मेंस के क्वेश्चन बन सकते हैं। ग्यारहवीं सदी के लेखक हैं सोमदेव। इन्होंने अभी इन्होंने अपनी रचना कथा सरित सागर, इनकी रचना है कथा सरित सागर, प्रश्न सीधा सीधा बनेगा, इसमें कुछ ऐसी टिप्पणी की है। इन्होंने लिखा है कि विवाह में पुत्र नहीं पुत्री होती है जो पिता को पृथ्वी दान का महान गुण प्राप्त कराती है, इसलिए पुत्र के जन्म से हर्षित और पुत्री के आगमन से निराश नहीं होना चाहिए। तो ये दर्शाता है कि ग्यारहवीं सदी में ज़रूर निराशा रही होगी लोगों के मन में जब पुत्री का जन्म हो जाता था, इसीलिए इन्होंने ऐसी कुछ इस तरह से टिप्पणी करी है और ऐसा ऑब्जर्व किया है इन्होंने सोसाइटी में। अब प्रश्न उठता है कि क्या कन्या भ्रूण हत्या का प्रचलन था या नहीं था? तो कन्या भ्रूण हत्या के ऊपर अगर मैं बात करूं तो बेटी के जन्म पर निराशा और असंतोष की जो भावना होती थी एक क्षणभंगुर होती थी। ऐसा नहीं कि बेटी जन्म ने जन्म ले लिया तो निराशा जो है वो एकदम स्थायी हो गई। जो निराशा और असंतोष होता था उसकी भावना क्षणभंगुर होती थी और इससे प्राचीन भारत में कन्या भ्रूण हत्या नहीं हुई। आपस्तंभ गृह सूत्र लिखता है कि यात्रा से लौटने पर पिता अपनी पुत्री की सुख समृद्धि के लिए उसी भाव से प्रार्थना करते थे जिस प्रकार वो अपने पुत्र के सुख के लिए करते थे। तो ये कहाँ मिलता है हमको? ये मिलता है आपस्तंभ गृह सूत्र में मिलता है ऐसा उल्लेख। और इससे हमको ये पता चलता है कि अब क्योंकि जन्म तो ले लिया पुत्र पुत्री ने, लेकिन निराशा ज़रूर हुई, वो थोड़ी देर के लिए हुई, क्षणभंगुर थी। और उसके बाद जो पिता है उसने अपने जिस तरह से अपने पुत्र के लिए जिस तरह वो चिंतित है उसी तरह वो अपनी पुत्री के लिए भी चिंतित है। हमें किसी भी वैदिक साहित्य या किसी अन्य प्राचीन साहित्य में इस दुष्ट प्रथा के साक्ष्य नहीं मिलते। हमको कहीं पे भी फीमेल इन्फेंटिसाइड के कोई एविडेंस नहीं मिलते हैं जब हम बात करते हैं प्राचीन साहित्य की। यदि यह बुराई काफ़ी आम होती तो स्मृति लेखक जो थे <clears throat> जिन्होंने निश्चित रूप से इसकी कड़ी निंदा करते हुए, क्योंकि जो भ्रूण है, भ्रूण के विनाश को सबसे जघन्य अपराध मानते थे स्मृति लेखक, और जीवित पैदा हुए बच्चे की हत्या उनके प्रकोप से नहीं बच सकती थी। अगर कुछ ऐसी कोई भी ऐसी प्रथा चल रही होती तो ज़रूर स्मृति के जो लेखक हैं वो कुछ ना कुछ इसके विषय में ज़रूर लिखते। चौथा प्रश्न आता है इसी के ऊपर, एक अंग्रेजी इतिहासकार हैं वेबर, उन्होंने एक संहिता है उसमें एक अनुच्छेद दिया था, उसका उन्होंने बहुत ही जो मतलब निकाला वो थोड़ा सा गलत निकाल लिया, जिसकी वजह से उन्होंने बोला कि प्राचीन भारत में भ्रूण हत्या की प्रथा प्रचलित थी। तो यहीं से एक प्रश्न बनता है कि वेबर ने किस संहिता के एक अनुच्छेद को समझने में गलती करते हुए प्राचीन काल में कन्या भ्रूण हत्या के प्रचलन को सही माना है, जबकि ये अनुच्छेद हिंदू दाइयों की पारंपरिक आदत को संदर्भित करता है कि अगर बेटी है तो बच्चे को ज़मीन पर अलग रखना और अगर वह बेटा है तो उसे खुशी से उठाना है। तो ये हमको मिलता है तैत्तिरीय संहिता में। तैत्तिरीय संहिता में इस तरह से एक वर्स दी हुई है, एक लाइन दी हुई है कि यदि बेटी हो जाती है तो दाई माँ जो होती हैं, जो मिडवाइफ जिनको हम बोलते हैं इंग्लिश में, तो दाई माँ होती हैं वो बेटी को ज़मीन पे अलग रख देती हैं, जबकि अगर बेटा हो जाता है तो उसको खुशी से उठा लेती हैं। तो अलग रख देने का मतलब इन्होंने निकाला वेबर साहब ने कि यहाँ पे अगर कन्या का जन्म हो गया है तो यहाँ पे कन्या की हत्या कर दी जाती है, जबकि ऐसा कुछ था नहीं। और इस चीज़ को क्लियर किया है ए एस आल्तेकर सर ने। तो ए एस आल्तेकर सर की एक बुक भी है the position of women in Hindu civilisation, उसमें उन्होंने इस चीज़ को क्लियर किया है। लेकिन आपके लिए जानने की बात क्या है कि ये कहाँ से आता है, ये आता है तैत्तिरीय संहिता से। मध्यकाल में कन्या भ्रूण की हत्या की प्रथा हिंदू समाज के कुछ वर्गों में फैल गई। मध्यकाल तक आते आते कुछ वर्ग तक ही फैलती है, लेकिन वो बहुत ही छोटी सी एक सोसाइटी होती है जहाँ पे ये इस तरह की प्रथा फैलती है और बहुत ही निम्न जाति या तथा कथित अगर हम बोलें तो जो निचला तबका है समाज का, वहाँ पे ये प्रथा थोड़ी बहुत फैल जाती है। और यह वह समय था जब बेटी को दुख का स्रोत माना जाता था और उसे दूर करने का प्रलोभन समाज के कुछ वर्गों में बहुत ही अप्रतिरोध्य हो गया। हालाँकि कन्या भ्रूण हत्या ने कभी भी संस्कृत परिवारों में पैर नहीं जमाया। अब देखते हैं महिलाओं की शिक्षा की क्या व्यवस्था की जाती थी प्राचीन काल से लेके अब तक। अगर हम बात करें महिलाओं की शिक्षा की, तो जो शिक्षा व्यवस्था है लगभग तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व तक लड़कियाँ जो है वो 16 साल की उम्र तक अविवाहित रह सकती थीं और शादी से पहले की जो ये अवधि थी, जब तक वो अविवाहित हैं 16, 17, 18 साल तक, वो उनका जो टाइम पीरियड है वो शिक्षा प्रदान करने के लिए किया जाता था। ईसाई युग की शुरुआत तक उपनयन संस्कार या वैदिक अध्ययन में औपचारिक दीक्षा लड़कियों के मामले में उतनी ही सामान्य थी जितनी लड़कों के मामले में थी। जैसे मैंने आपको बताया उपनयन संस्कार का उनको अधिकार था। ईसाई युग तक आते आते उपनयन का संस्कार जो है वो धीरे धीरे समाप्त हो जाता है उनका, और इसीलिए उनकी जो शिक्षा पद्धति है और इसने बहुत सारी चीज़ों को प्रभावित किया। जैसे जो उनकी मैरिजेबल एज थी उसने भी इस चीज़ को प्रभावित किया शिक्षा को। धीरे धीरे बात करते हैं एक करके। अथर्ववेद कहता है कि एक स्त्री अपने विवाहित जीवन में तभी सफल हो सकती है जब उसने अपने ब्रह्मचर्य में उच्च शिक्षा प्राप्त की हो। तो ये अथर्ववेद भी कहीं ना कहीं स्त्री की शिक्षा को बहुत ज़्यादा महत्व दे रहा है। और शूद्र की तरह स्त्री को शिक्षा से वंचित रखने की जो धारणा है ये बाद के युग की है। वैदिक काल में ऋग्वेद के दृष्टाओं में कुल 20 स्त्रियां हैं। अब ऋग्वेद की बहुत सारे लेखक हैं और उसमें बहुत सारी आपको वर्सेस मिलेंगी लिखी हुई, उसमें से 20 जो हैं वो स्त्रियों की लिखी हुई हैं, जिसमें से कुछ नाम आते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है नाम। लोपामुद्रा आपने सुना होगा, लोपामुद्रा है, निवावरी है, विश्वारा है, घोषा है। इनके जैसी कुछ विदुषा स्त्रियों ने ऋग्वेद की कुछ ऋचाओं की रचना भी की है। ऋग्वेद के अध्याय 10 में 145 से लेके एक सौ उनसठ तक की जितनी ऋचाएं हैं, इनकी, इनके जो लेखक हैं वो कौन है? लेखिका हैं, महिलाएं हैं। और हालांकि इस पर संदेह किया जा सकता है कि क्या उनके असली नाम इंद्राणी और शाची थे, इस पर तो ज़रूर संदेह किया जा सकता है, लेकिन इसमें कोई संदेह नहीं है कि ये जो अध्याय 10 है उसकी 145 से एक सौ उनसठ तक की ऋचाएँ महिलाओं ने लिखी हैं। यह अफसोस की बात है कि हम इन महिलाओं, ये जो विदुषी महिलाएं थीं जिन्होंने ये ऋचाएँ लिखी, उनके बारे में हम कुछ नहीं जानते सिवाय उनके नाम के, और उनके लिए, उनके किए हुए इस कार्य को अब खो दिया गया है। अब इस समय ये जो इनका कार्य था ये सब खो गया है और ये शायद हमेशा के लिए ऐसा खो गया है, इसलिए इनके बारे में जान पाना भी बहुत ज़्यादा पॉसिबल नहीं है।
<clears throat> महिला विद्यार्थी को दो श्रेणी में रखा गया। अब जो जो महिला स्टूडेंट, जो विमेन स्टूडेंट थी, महिला विद्यार्थी, उनको दो कैटेगरी में बांटा गया। एक है ब्रह्मवादिनी और एक है सद्यो, सद्योद्वाहस। अब ये ब्रह्मवादिनी जो है, ये वो है महिला जो अपने जीवन पर्यंत लाइफ लॉन्ग बैचलरहुड का पालन करेगी और लाइफ लॉन्ग जो है वो अपने अध्ययन में लगी रहेगी, अपना कुछ ना कुछ उनको रिसर्च करनी है या कुछ पढ़ाई करनी है, एडवांस लेवल की जो उनको शिक्षा लेनी है उसमें लगी हैं और ये जीवन पर्यंत अविवाहित रहती हैं। तो जीवन पर्यंत अविवाहित रहने वाली जो महिला है वो है ब्रह्मवादिनी पढ़ाई के लिए, और सद्योद्वाहस जो है वो वो महिला है जिसने अपने ब्रह्मचर्य का जो पालन करते हुए जब उसने शिक्षा ग्रहण कर ली, उसके बाद फिर वो शादी करेगी, विवाह करेगी और अपने गृहस्थ आश्रम में चली जाएगी। सोलह साल या अट्ठारह साल जो भी उसकी उम्र है तब तक वो अपनी जो स्टूडेंट लाइफ है वो जी रही है। तो सद्योद्वाहस और ब्रह्मवादिनी, ब्रह्मवादिनी जो है ये छात्रवृत्ति में बहुत उत्कृष्टता का लक्ष्य रखती थी। राजा जनक के अधीन आयोजित दार्शनिक प्रतियोगिता में महिला दार्शनिक गार्गी गार्गी द्वारा चर्चा के लिए सूक्ष्मतम सूक्ष्मतम दार्शनिक प्रश्नों की शुरुआत की गई। अब ये गार्गी और याज्ञवल्क्य संवाद है, इसके ऊपर एक उपनिषद में इसका उल्लेख मिलता है हमको कि गार्गी ने किस तरह से बहुत ही कठोर प्रश्न पूछे थे याज्ञवल्क्य से, और याज्ञवल्क्य ने उन प्रश्नों का उत्तर पब्लिक में देना उचित भी नहीं समझा, और वो बहुत ही ज़्यादा धर्म को लेके और कहीं ना कहीं बहुत डीप अंडरस्टैंडिंग के क्वेश्चन थे। तो ये पूछा जाता है, प्रश्न आता है कि गार्गी याज्ञवल्क्य का ये संवाद है ये हमें किस उपनिषद में मिलता है? कठोपनिषद, ईशानोपनिषद, ब्रह्म बृहदारण्यक उपनिषद या कौशितकी उपनिषद। तो ये हमको मिलता है बृहदारण्यक उपनिषद में, और यहाँ से प्रश्न बनता है, नेट का प्रश्न बहुत ईजा ईजी सा सीधा सीधा प्रश्न बन जाएगा। और गार्गी ने बहुत ही शीतलता और आत्मविश्वास के साथ दार्शनिक याज्ञवल्क्य पर अपना हमला शुरू किया और दरबार में सबको बहुत ज़्यादा प्रभावित किया। तो जो गार्गी हैं ये बहुत ज़्यादा विदुषी कन्या थी और अपने धर्म में इनको बहुत ज़्यादा ज्ञान था और इन्होंने पूरे दरबार को, जनक के पूरे दरबार को प्रभावित किया था। सातवाहन शासक हाल की एक पुस्तक है गाथा सप्तशती। तो गाथा सप्तशती में जिन लेखकों की रचनाओं का चयन किया सातवाहन शासक हाल ने, उनमें से सात कवित्री हैं। और ये कुछ बात हो रही है कब की? First century first century AD की बात है। सातवाहन किंग है हाल, उन्होंने अपनी एक पुस्तक लिखी गाथा सप्तशती, और उसमें जिन लेखकों की रचनाओं का उन्होंने चयन किया उसमें से सात जो हैं वो कवित्री थी, फीमेल पोएट थी। इनके नाम आते हैं रेवा, रोहा, माधवी, अनुलक्ष्मी, पहाई, शशि प्रभा और वदवाही। देवी जो थी ये गुजरात की एक प्रसिद्ध कवित्री थी। कभी-कभी प्रश्न सीधा-सीधा पूछेंगे आपसे, आजकल बहुत ज़्यादा आयोग का एकदम फेवरेट टॉपिक हो रखा है कि महिलाओं की स्थिति के ऊपर बहुत सारे प्रश्न आते हैं, और अभी तक तो वो जितनी आधुनिक काल में महिलाएं हैं या समाज सुधारक हैं उन पर प्रश्न करते थे, लेकिन अब वो जितना भी प्राचीन भारत में हमको नाम मिलते हैं इस तरह के विदुषी कन्याओं के, उनके ऊपर भी प्रश्न आ जाते हैं। विजयंका की प्रसिद्ध प्रसिद्धि जो है, अब ये विजयंका जो है ये भी एक पोएट हैं, फीमेल पोएट, इनकी प्रसिद्धि कालिदास के बाद दूसरे स्थान पर थी और इनकी तुलना राजशेखर ने की है ज्ञान की देवी सरस्वती से। तो ज्ञान की देवी सरस्वती से किसकी तुलना की गई है? विजयंका से, विजयंका की की गई है और राजशेखर ने की है।
कौमुदी महोत्सव नामक एक नाटक है, आपको पता होगा पाटलिपुत्र के ऊपर ये एक नाटक है कि किस तरह से पाटलिपुत्र में जो पॉलिटिकल सिनेरियो है चेंज होता है, उसके ऊपर ये पूरा ड्रामा है। और इसकी जो रचना है ये भी ऐसा माना जाता है कि इसकी रचना किसी स्त्री की कलम से हुई है। हालांकि उसमें नाम जो आता है वो आता है विजयका करके कुछ नाम आता है, वो इतना क्लियर नहीं है, लेकिन ये ज़रूर क्लियर हो गया है कि किसी न किसी स्त्री की कलम से ये नाटक जन्मा है। बौद्ध धर्म में महिला शिक्षा का क्या स्टेटस था? तो बौद्ध धर्म में महिलाओं के प्रवेश ने व्यावसायिक और कुलीन परिवारों के में महिलाओं के बीच महिला शिक्षा के कारण को एक बड़ा प्रोत्साहन दिया। ब्रह्मवादिनी की तरह बौद्ध धर्म में भी सत्य और दर्शन को समझने के लिए कुछ महिलाओं ने जीवन पर्यंत ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए इसका प्रयास किया और उनमें से कुछ संघमित्रा की तरह विदेश भी गईं। संघमित्रा आपको पता होगा अशोक की बेटी हैं, जो कि श्रीलंका जाती हैं, सिलोन जाती हैं और वहाँ पे जाकर ये पवित्र शास्त्रों के शिक्षक के रूप में प्रसिद्ध होती हैं और वहाँ पे जो सिलोन की जो राजकुमारी है उसको ये बौद्ध धर्म में दीक्षित करती हैं। बौद्ध ग्रंथ थेरी गाथा की लेखिकाओं में भी हमें बत्तीस अविवाहित महिला विदुषी और बारह विवाहित महिला विदुषियों का उल्लेख मिलता है। इन अविवाहित महिला लेखिकाओं में जो नाम आते हैं वो आते हैं सुभा, अनुपमा, सुमेधा जैसी कुछ महिलाएं अमीर परिवारों से ताल्लुक़ रखती थीं और कहा ऐसा जाता है कि बड़ी संख्या में जब लड़कियां सारी ब्रह्मचर्य का जीवन जी रही थीं तब उन्हें राजकुमारों और अमीर व्यापारियों ने लुभाने का प्रयास किया। तो इनकी जो प्रसिद्धि है वो इनकी एजुकेशन की वजह से, इनका जो टैलेंट है उसकी वजह से इतनी ज़्यादा प्रसिद्धि हो जाती है कि जो राजकुमार हैं या कुछ ऐसे अमीर व्यापारी हैं वो भी इनको विवाह के लिए लुभाने का प्रयास करते हैं। पहली शताब्दी ईसा पूर्व तक महिलाओं की उच्च शिक्षा लगभग समाप्ति की कगार पर जा पहुंची, जिसका प्रमुख कारण था समाज में प्रचलित बाल विवाह। अब बाल विवाह हो जाएगा, छोटी उम्र में उनकी शादी हो जाएगी तो फिर वो शिक्षा से वंचित रह जाएंगी और इनको धीरे धीरे उपनयन संस्कार भी इनके जो थे उसको पहले एक औपचारिकता बनाया गया और उसके बाद फिर ये उपनयन संस्कार भी धीरे धीरे समाप्त कर दिया गया। महिलाएं दैनिक प्रार्थना के भजनों का पाठ करने में भी असमर्थ हो गईं, क्योंकि जो पहला इनका उद्देश्य था महिलाओं को शिक्षित करने का वो ये था कि जिससे कि वो अपने घरेलू काम और जो दैनिक विधि विधान हैं, जो पाठ हैं, भजन हैं, वो अपने कर सकें। और अब यहाँ पे इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई बाल विवाह की वजह से कि जो, जो इनके दैनिक भजन थे उनके जो मंत्र उच्चारण है वो भी वो कर नहीं पा रही सही से। अब हम बात करते हैं कि सह शिक्षा पद्धति को कितनी मान्यता दी, यानी कि को एजुकेशन कितनी ज़्यादा वैलिड थी प्राचीन भारत में। तो जो वैदिक सभ्यता है उसमें शिक्षा मुख्यतः परिवार में ही किसी वरिष्ठ सदस्य के देखरेख में होती थी, जहां सभी छात्र पुरुष और महिलाएं साथ पढ़ते थे। तो लगभग को एजुकेशन आप कह सकते हैं फैमिली में तो थी, परिवार के अगर स्टेट उस पर देखें, स्तर पर देखें तो थी। बाद में जब विशेषज्ञता दिन का क्रम बन गई तो छात्रों को अपने घरों को छोड़ना पड़ा और अक्सर दूर जाकर किसी प्रसिद्ध शिक्षक के अधीन अध्ययन करना पड़ा। अब बात करें अगर तकनीकी विषय की, तो तकनीकी विषय जो थे जैसे मान लीजिए औषधि और चिकित्सा है, उसमें अधिकांशतः जो है वो पुरुष ही विशेषज्ञ थे और महिला छात्र शिक्षा के लिए वहाँ जाया करती थीं। उत्तर रामचरित है एक रचना है उत्तर रामचरित, इसमें एक नाम आता है हमको आत्रेयी का। आत्रेयी नामक एक महिला है जो कि वाल्मीकि आश्रम में भगवान राम के जो पुत्र हैं लव और कुश, उनके साथ ही शिक्षा ग्रहण कर रही है। यानी कि आपको जो एपिक एज है उसमें तो को एजुकेशन मिल रही है देखने को कहीं ना कहीं, और परंतु उच्च शिक्षा के लिए महिलाओं की जो संख्या थी वो बहुत ज़्यादा अधिक नहीं थी, यानी कि हायर एजुकेशन बहुत ज़्यादा उस समय महिलाओं के लिए नहीं थी। ऐसा लगता है कि सह शिक्षा आठवीं सदी तक भी प्रचलित थी, क्योंकि भवभूति का एक और रचना है भवभूति की जिसका नाम है मालती माधव। यहाँ से प्रश्न भी आपसे पूछ सकते हैं भवभूति की रचना कौन सी है, हालांकि वो हमारा आज का विषय नहीं है, बस इसलिए इसको डाला है क्योंकि यहाँ से हमको इन्फॉर्मेशन मिलती है को एजुकेशन के बारे में। तो भवभूति का एक की एक रचना है मालती माधव, उसमें लिखा है कि बौद्ध भिक्षुणी कामंडकी, इसका उल्लेख आता है बौद्ध भिक्षुणी कामंडकी, इनको बोला गया है कि ये भूरी वासु और देवव्रत के साथ शिक्षा ग्रहण कर, करती हैं, तो ऐसा उल्लेख मिलता है। इसका मतलब कि आठवीं सदी तक भी कहीं ना कहीं को एजुकेशन तो थी। तो सह शिक्षा में महिलाओं की जो प्रतिशत था वो हालांकि कुछ ज़्यादा नहीं था और ये कुछ उच्च सभ्य और सक्षम परिवारों तक ही सीमित था, यानी कि कोई एजुकेशन थी ज़रूर बट वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा नहीं फैली हुई थी, व्यापक नहीं थी बहुत ज़्यादा, और कुछ एक परिवारों तक ही सीमित थी, कुलीन वर्गों में या हो सकता है कुछ सक्षम परिवारों तक ही सीमित रही होगी। महिला सेना नायक और कितना उन्होंने अपना मिलिट्री ट्रेनिंग किस तरह से करा, किस तरह से उन्होंने प्रशासक बनी वो, उसके ऊपर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। कुछ नाम है इसमें। शासक परिवारों की लड़कियां कुछ सैन्य और प्रशासनिक प्रशिक्षण भी प्राप्त करती थीं। यदि ऐसा नहीं होता तो सातवाहन वंश की नयनिका, वाकाटक परिवार की प्रभावती गुप्ता और चालुक्य परिवार की विजय भट्टारिका, कश्मीर की सुगंधा और दिद्दा जैसी रानियां अपने पुत्रों की अल्पता के दौरान सफलतापूर्वक व्यापक राज्यों का प्रशासन नहीं कर सकती थी। इसका मतलब कहीं ना कहीं उनको एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रेनिंग यानी कि प्रशासन की उनको कहीं ना कहीं प्रशिक्षण मिलता था, कहीं ना कहीं उनको सैन्य प्रशिक्षण मिलता था। अगर ऐसा नहीं हो पाता तो ये जो हमको नाम मिलते हैं इतने सारे, जैसे प्रभावती गुप्ता वाकाटक परिवार से ज़रूर हैं, बट ये किसकी पुत्री हैं? ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की पुत्री हैं, जिनका विवाह कर दिया गया वाकाटक परिवार में, क्योंकि चंद्रगुप्त को, चलिए खैर वो हमारा आज का विषय नहीं है। तो प्रभावती गुप्ता जो हैं इन्होंने बहुत अच्छा संचालन किया है वाकाटक पूरा डायनेस्टी का। इसके बाद हमको नाम जो आते हैं जैसे सुगंधा और दिद्दा, ये बहुत ज़्यादा फेमस हैं, कश्मीर की रानियाँ हैं दोनों, और ये प्रसिद्ध इसलिए हैं क्योंकि इन्होंने बहुत अच्छा प्रशासन किया है। जब इनके जो पुत्र थे वो अल्पायु थे और इन्होंने पूरा राज्य जो है संचालित किया है। इसका कहीं ना कहीं दर्शाता है कि ये जो महिलाएं थीं इनको बहुत अच्छा प्रशिक्षण दिया जाता था, कहीं ना कहीं सैन्य प्रशिक्षण दिया जाता था अच्छा, और कहीं ना कहीं बहुत अच्छा इनको जो प्रशासन है उसका भी प्रशिक्षण दिया जाता था। चालुक्य राज्य में महिला राज्यपाल का हमको उल्लेख आता है और अधिकारी रखना, ये महिला राज्यपाल और अधिकारी रखना एक आम बात थी चालुक्य राज्य में। और यहाँ से एक बार प्रश्न भी आ चुका है कि किस राज्य में, नेट का ही क्वेश्चन था कि किस राज्य में ऐसा होता था, तो उसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए थे। तो अगर कभी भी ऐसा प्रश्न आता है तो आपको याद रखना है कि चालुक्य राजवंश कुछ इस तरह का था कि वहाँ पे वो महिला ऑफिसर्स रखा करते थे, नियुक्त किया करते थे।
इन प्रशासनिक कर्तव्यों का उचित निर्वहन एक अच्छे प्रशिक्षण को दर्शाता है। तो ये मैंने आपको पहले बता दिया कि इस तरह से जो इनका प्रशिक्षण है वो किया जाता था। शिक्षा के ऊपर मैंने चर्चा कर ली, हालांकि विषय बहुत व्यापक है, इसको मैं थोड़े और भागों में, पार्ट में इसको कंप्लीट करने की कोशिश करूंगा। आज का लेक्चर मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। इसके बाद मिलता हूँ आपसे अपने अगले लेक्चर में। और यदि आपको ये लेक्चर इस तरह से जो टॉपिक मैंने उठाया इसको अगर कंटिन्यू करना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं इसके अलावा बहुत सारी बातों के ऊपर चर्चा करूंगा, जैसे विवाह की क्या स्थिति थी, विवाह के बाद जो विधवा पुनर्विवाह है उसकी क्या स्थिति थी, या कब कब किस किस स्मृतिकारों ने उसकी अनुमति दी है, किस स्मृतिकारों ने विधवा पुनर्विवाह की अनुमति नहीं दी है। बहुत सारे और भी टॉपिक्स हैं, जैसे प्रॉपर्टी के क्या राइट्स थे महिलाओं के, और इसके अलावा भी बहुत सारे और टॉपिक्स हैं महिलाओं के साथ जुड़े हुए हैं। प्राचीन भारत में प्रश्न आते हैं वहाँ से। तो यदि आपको इस तरह से इसको कंटिन्यू कराना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मिलता हूँ आपसे अपने अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।